मगरमच के जबडे इतने मजबूत होते हैं कि एक बार अगर कोई उन जबडों के बीच में फस जाए तो मगरमच उसे अपना शिकार बनाए बिना छोड़ता नहीं है लेकिन इस दुनिया में कैसा पक्षी है जो कि मगरमच के मुग के अंदर चला जाता है लेकिन इसके बावजूत भी मगरमच उसे खाता नहीं है उस पक्षी का नाम है Egyptian Plower Bird पर सवाल यह है कि ऐसा होता क्यों है देखिए ऐसा इसलिए होता है कि मगरमच के दातों में फसुवे खाने को वो Egyptian Plower Bird अंदर जाके चुक चुक के खाता है जिससे मगरमच के दात साप हो जाते हैं अब इससे मगरमच को भी फायदा है और उस बर्ड को भी फायदा है और इसी वज़ाए से मगरमच उसको हाम नहीं करता गाईस यह amazing informative वीडिया आपको कैसे लगी चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing वीडियो के लिए YouTube पे हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो को शेर करेगा और लाइक करना